दोस्तों नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल hindi ki bindi पर। मैं हूं डॉक्टर प्रदीप प्रसन्न और आप भी प्रसन्न होंगे। आइए कुछ नई बातें सीखते हैं आज के टॉपिक के साथ।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो हम बना रहे हैं कक्षा बारह की हिंदी पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग दो के पाठ शेर पहचानचारहाथऔरसाझा, जिसे असगर वजाहत ने लिखा है। ये चार लघु कथाएँ हैं और इनसे संबंधित जो पाठ के प्रश्न हैं उनके उत्तरों की वीडियो हम बना रहे हैं। तो वीडियो प्रारंभ करें उससे पहले आपसे आग्रह है, यदि आपने hindi ki bindi चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएँ ताकि सभी वीडियो आप आसानी से देख सकें। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। इस वीडियो में हम जो ये पाठ है इससे संबंधित सभी प्रश्नों के उत्तर बताएंगे ताकि आप परीक्षाओं की तैयारी अच्छे से बेहतर तरीके से कर पाएँ। और इन प्रश्नों के उत्तरों को आप रटिएगा मत, पहले दो तीन बार पढ़िएगा, वीडियो देखिएगा, समझिएगा, उसके बाद आप और उससे पहले आप पाठ को पूरा पढ़ लीजिएगा। हमने यूट्यूब पर चारों कहानियाँ, चारों लघु कथाएँ अलग-अलग रूप से पढ़ाई हैं, तो आप अपने आप ही इन उत्तरों को बेहतर तरीके से समझ जाएंगे। फिर, फिर आपको रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इन प्रश्नों के उत्तर आसानी से दे पाएंगे। हाँ, हो सकता है आपके पास भाषा कमज़ोर हो तो उसके लिए फिर आप उत्तरों को अच्छे से देख लीजिए, तो आपको पता लगेगा कहाँ किस तरह की भाषा और शब्दावली का प्रयोग करना चाहिए। तो पहला प्रश्न है, लोमड़ी स्वेच्छा से शेर के मुंह में क्यों चली जा रही थी? उत्तर है, लोमड़ी स्वेच्छा से शेर के मुंह में इसलिए चली जाती है क्योंकि लोमड़ी को बेरोजगारी का प्रतीक माना जाता है तथा शेर को रोजगार कार्यालय का प्रतीक माना जाता है। बेरोजगार व्यक्ति रोजगार की चाह में यह जानते हुए कि रोजगार कार्यालय शेर के समान है, फिर भी वह उसमें अपनी इच्छा से चला जा रहा है। प्रश्न नंबर दो है, कहानी में लेखक ने शेर को किसका प्रतीक बताया है? उत्तर है, कहानी में लेखक ने शेर को एक ऐसी सत्ता के परिचायक का रूप बताया है जो अलग-अलग प्रकार का लालच देकर आम आदमी को अपनी ओर आकर्षित करती है। यानी कि ये सत्ता हर प्रकार से व्यक्ति को प्रभावित करती है और कुछ इस तरह के प्रलोभन देती है जिससे कि व्यक्ति उसकी ओर उन्मुख हो जाता है।
शेर के मुँह और रोजगार के दफ्तर में क्या अंतर है? उत्तर है, शेर और रोजगार के दफ्तर में यह अंतर है कि दफ्तर में जाने वाले व्यक्ति की इच्छा समाप्त हो जाती है, परंतु शेर के मुँह में जाने वाले जानवर का जीवन ही समाप्त हो जाता है। तो एक तरह से दोनों की समानता इस प्रकार से दिखाई देती है, एक का जीवन समाप्त हो रहा है, एक की इच्छा समाप्त हो रही है। क्योंकि जो व्यक्ति ही समाप्त हो जाएगा तो उसकी इच्छाएँ रहेंगी नहीं। प्रश्न नंबर चार है, प्रमाण से अधिक महत्वपूर्ण है विश्वास। कहानी के आधार पर इस टिप्पणी को स्पष्ट करना है। तो उत्तर है, प्रमाण से अधिक महत्वपूर्ण है विश्वास। अर्थात प्रमाण विश्वास से बड़ा होता है, क्योंकि कई बार लोग प्रमाण देखने पर भी यकीन नहीं करते और कई बार लोग केवल विश्वास के आधार पर ही यकीन कर लेते हैं। केवल विश्वास होने पर व्यक्ति दूसरे का साथ देने के लिए तैयार हो जाता है, बिना किसी तरह का प्रश्न उठाए। कहानी के आधार पर कहा जाए तो लोगों को पता है कि रोजगार दफ्तर शेर का मुँह है, फिर भी लोग उसमें जाते हैं क्योंकि उन्हें इस बात का विश्वास है कि वहाँ उन्हें सुख की प्राप्ति होगी। अर्थात उनको पता है शेर का मुँह है रोजगार का दफ्तर, अर्थात उनका अंत हो जाएगा, लेकिन उसके बावजूद भी जा रहे हैं। तो ये जो विश्वास है ये बड़ा है प्रमाण के बजाय। अगली कहानी पहचान, उससे संबंधित प्रश्न इस प्रकार हैं। राजा ने जनता को हुक्म क्यों दिया कि सब लोग अपनी आँखें बंद कर लें? उत्तर है, राजा ने जनता को आँख बंद करने का हुक्म इसलिए दिया ताकि प्रजा उन पर हो रहे अत्याचार और शोषण के प्रति उपेक्षित हो जाए और राजा अपने मनमाने ढंग से उनका शोषण करता रहे। यानी कि राजा का जो शोषण का चक्र है वो उसके अनुरूप चलता रहे, प्रजा उसको न देख पाए। प्रजा यदि देखेगी तो विरोध करेगी या बोलेगी, इसलिए आँखें बंद करवा दी। आँखें बंद रखने और खोलकर देखने के क्या परिणाम निकले? उत्तर है, आँखें बंद रखने और खोलकर देखने के निम्नलिखित परिणाम हुए। आँखें बंद रखने पर राजा प्रजा का शोषण कर रहा था, जिसका ज्ञान भोली जनता को नहीं था। आँखें खोलने पर प्रजा को पता चला कि जिस विकास और उत्पादन की बात राजा कर रहे थे उससे केवल राजा का ही लाभ था, राजा का ही विकास हो रहा था। आम जनता तो सिर्फ शोषित हो रही थी, प्रताड़ित हो रही थी। प्रश्न नंबर तीन है, राजा ने कौन कौन से हुक्म निकाले, उनकी सूची बनाइए और उनमें निहित अर्थ भी बताइए। तो राजा द्वारा निकाले गए हुक्म निम्नलिखित हैं। नंबर एक, प्रजा अपनी आँखें बंद कर ले। इसमें जो राजा का निहित अर्थ था वो था, राजा के इस हुक्म में निहित अर्थ है कि प्रजा राजा द्वारा किए जा रहे अत्याचार, शोषण, अन्याय से उपेक्षित हो जाए ताकि राजा मनमाने ढंग से उनका शोषण करके लाभ उठाता रहे और जनता न देख सके।
दूसरा है, प्रजा अपने कानों में पिघला शीशा डलवा ले। इसका अर्थ जो था वो ये है कि राजा के इस हुक्म में निहित अर्थ है कि जनता राजा के विरोधियों की बातें न सुन सके। राजा जो भी काम कर रहा है वो न सुन सके वो। तीसरा है, प्रजा अपने मुँह को सिलवा ले। तो राजा के इस हुक्म में निहित अर्थ है कि प्रजा में विरोध करने की क्षमता खत्म हो जाए, प्रजा के खिलाफ कुछ, प्रजा राजा के खिलाफ कुछ न बोले, चुप रहे, सिर्फ सुनती रहे बस, बल्कि सुनती भी नहीं रहे, न देखे न सुने न बोले, इस स्थिति में रहे, गूँगी बहरी मौन और अंधी। अगला प्रश्न है, जनता राजा की स्थिति की ओर से आँखें बंद कर लेगी तो उसका राज्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा, स्पष्ट कीजिए। उत्तर है, अगर जनता अपनी आँखें बंद कर लेगी तो इससे निम्न परिणाम होंगे। राज्य का विकास रुक जाएगा, राजा का शोषण बढ़ जाएगा, प्रजा राजा की गुलाम बनकर रह जाएगी। अर्थात राज्य, राजा और प्रजा तीनों का ही एक तरह से नुकसान होगा। वो बात अलग है कि राजा व्यक्तिगत रूप से ये महसूस करता है कि उसका लाभ हो रहा है, लेकिन ऐसे राजा कितने दिन तक, कितने समय तक रह सकते हैं, क्योंकि जो अन्याय अत्याचार होता है उसका खात्मा होता है, उसका विरोध होता है, समय ज़रूर लग सकता है उसमें, लेकिन वो नष्ट होता है एक बार जाने के बाद। सही चीज़ लंबे समय तक टिकी रहती है, वो बात अलग है प्रारंभ में सही चीज़ का भी विरोध होता है, लेकिन वास्तव में वो मजबूती से, स्थायी रूप से टिकी रहती है। अगला प्रश्न है, खैराती रामू और छीदू ने आँखें खोली तो उन्हें राजा ही क्यों दिखाई दिया? उत्तर है, खैराती रामू और छीदू ने आँख जब आँखें खोली तो उन्हें राजा इसलिए दिखाई दिया क्योंकि इतने समय से अपनी आँखें बंद रखकर उन्होंने अपना अस्तित्व ही समाप्त कर दिया था। वे राजा की कठपुतली बन चुके थे। एनवायरनमेंट का बहुत इफ़ेक्ट होता है, आप जिस वातावरण में रहते हैं, और जैसा जैसे कि बहुत सारे विद्यार्थी अगर आठ आठ दस दस घंटे तक लाइब्रेरी में रहकर अध्ययन करेंगे तो उनको रात को सपने भी पुस्तकों के आएँगे, अध्ययन अध्यापन के आएँगे। तो इसी तरह से उनके मस्तिष्क में राजा के हुक्म, राजा का अस्तित्व, राजा का चरित्र इतना हावी हो गया था कि उनके सामने खुद का चरित्र खत्म हो गया था। तो आँखें खोलने के बाद भी राजा दिखाई दे रहे थे, आँखें बंद करने के बाद भी राजा ही दिखाई दे रहे थे। अगली कहानी है चार हाथ। इसका पहला प्रश्न है, मजदूरों को चार हाथ देने के लिए मिल मालिक ने क्या किया और उसका क्या परिणाम निकला? उत्तर है, मजदूरों को चार हाथ देने के लिए मिल मालिक ने निम्न कार्य किया और उसके परिणाम भी निकले जो इस प्रकार हैं।
मिल मालिक ने कई विख्यात वैज्ञानिकों को तनख्वाह पर रखा, परंतु इसका कोई परिणाम नहीं निकला। मिल मालिक ने मृत व्यक्ति के भी हाथ लगवाने का प्रयास किया, परंतु इसका भी कोई परिणाम नहीं निकला। लकड़ी के हाथ बनाकर लगवाए, परंतु यह भी व्यर्थ साबित हुआ। मालिक ने लोहे के हाथ लगवाए, परंतु इसका नकारात्मक परिणाम निकला, क्योंकि इससे मजदूरों का जीवन ही समाप्त हो गया। अर्थात इस तरह के कई प्रयास मिल मालिक ने किए, लेकिन वो सब व्यर्थ हो गए, वो मजदूरों के चार हाथ नहीं कर पाए। अगला प्रश्न है, चार हाथ न लग पाने पर मिल मालिक को क्या बात समझ आई? उत्तर है, चार हाथ न लग पाने पर मिल मालिक को समझ आ गया कि यह सब करना व्यर्थ है। इसकी जगह मजदूरों को कम मजदूरी देकर उतने ही पैसे में अन्य मजदूरों से काम तेजी से करवाया जा सकता है और इस तरह से एक मजदूर जितना वेतन देंगे उतने वेतन में ही एक दूसरा मजदूर आएगा, तो एक तरह से दो के बजाय चार हाथ काम करेंगे उतने ही मेहनताने में, उतने ही सैलरी में। तो इस तरह से चार हाथ बनाए गए। चौथी कहानी है साझा। साझा संबंधित प्रश्न इस प्रकार से हैं। साझे की खेती के बारे में हाथी ने किसान को क्या समझाया? उत्तर है, हाथी साझे की खेती के बारे में किसान से कहता है कि किसान खेती करेगा और हाथी उसके खेत की अन्य छोटे जानवरों से रक्षा करेगा और जब फसल कटेगी तो उसे दो हिस्सों में बांटा जाएगा। प्रश्न दो है, हाथी ने खेती की रखवाली के लिए क्या घोषणा की? उत्तर है, हाथी ने खेती की रखवाली के लिए घोषणा की कि किसान की खेती में उसका भी साझा है। यदि किसी ने उसकी घोषणा को अनसुना किया तो उसका परिणाम अच्छा नहीं होगा। अगला प्रश्न है, आधी आधी फसल हाथी ने किस तरह बांटी? तो उत्तर है, फसल को आधी आधी बांटने के लिए हाथी ने उपाय निकाला कि दोनों आधा आधा खाएँगे। किसान ने जब खाना शुरू किया तो हाथी ने गन्ना खींचा और खाने लगा, तो किसान ने विवश होकर गन्ना छोड़ा तो हाथी ने सारा गन्ना अकेले ही खा लिया और इस तरह से हाथी ने बहुत सारा गन्ना खा लिया, किसान बहुत कम मात्रा में गन्ना चूस पाया। तो किसान को हाथी के साझे में बहुत नुकसान हुआ, घाटा हुआ। जैसा कि हर बार उसको होता आया, जब भी वो साझा करता है तो उसको नुकसान होता है और बिना साझे के वो खेती कर नहीं पाता है। तो यहाँ भी जो ताकतवर है, जो सत्ता है जिसके पास जिसके पास बल है, किसी भी प्रकार की सत्ता है, वो जीतता है और जो कमज़ोर है वो हारता है या उसको हराया जाता है।
तो विद्यार्थियों, ये थी आज की वीडियो। वीडियो आपने पूरी देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करते हैं आपकी समझ में आई होगी, आप लाभान्वित होंगे इससे। इस पाठ से संबंधित सभी प्रश्नों के उत्तरों को हमने इस वीडियो में कवर किया है। वीडियो यदि अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आपके मन में फिर भी कोई सवाल हो, कोई जिज्ञासा हो, कोई प्रश्न हो इस वीडियो संबंधित या अन्य किसी टॉपिक से संबंधित तो आप हमें बताइएगा कमेंट्स के माध्यम से। हम उसका समाधान, उसका निराकरण करने का प्रयास करेंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।